novel coronavirus जो पूरी दुनिया की बर्बादी का कारण बन सकता है, आज मैं उसकी दवाई के बारे में जानकारी शेयर करूंगी। थाईलैंड के डॉक्टर्स ने बताया कि इस दवाई का यूज करके कई सारे मरीजों का इलाज करने में सफलता पा ली गई है और आठ का इलाज करके घर भेजा गया है। थाईलैंड के डॉक्टर्स ने एच I V AIDS और फ्लू का ड्रग्स का कॉकटेल कॉम्बिनेशन बनाया और इसका पॉजिटिव असर दिख रहा है। साथ ही गिलैंड नाम की ड्रग भी सामने आई है जिसने इबोला वायरस का ट्रीटमेंट करने का क्लेम किया था। और भी दुनिया की नामी गिरामी फार्मास्यूटिकल कंपनीज जैसे कि Johnson and Johnson's and GlaxoSmithKline G S K भी इस वायरस का एंटीडोट खोजने में लगी हुई हैं। अब इस ड्रग को चाइनीज हेल्थ अथॉरिटी से बात करके वुहान के मरीजों पे अप्लाई करने की बात हो रही है। दोस्तों, मेरी पूरी कोशिश है कि मैं भारत में कोरोना वायरस की अवेयरनेस के लिए हर एक अपडेट और न्यूज़ आप तक सही टाइम पे पहुंचाऊं। जो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं वो अच्छे से वेरीफाइड और रिसर्च की हुई हो, ताकि आप उस पर रिलाई कर सकें और सोशल मीडिया में सर्कुलेट हो रही Rumors पे ध्यान ना दें जिनका काम बस डर फैलाना है। उससे पहले जल्दी से कोरोना वायरस की बेसिक डिटेल्स, उसके बारे में लेटेस्ट अपडेट्स, बॉडी में वायरस फैलता कैसे है, एंटीडोट या वैक्सीनेशन कैसे काम करती है, इन सब की जानकारी शेयर कर देती हूँ ताकि सभी में ये मामला क्लियर हो जाए और अच्छे से टॉपिक समझ आ जाए। ये देना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आंकड़े बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। कोरोना वायरस सार्स और मर्स की फैमिली से जुड़ा वायरस है जो एनिमल से ह्यूमन में ट्रांसफर हुआ। दिसंबर 2019 में चाइना के वुहान शहर से फैलना शुरू हुआ और कोरोना वायरस से अभी तक 425 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। 20,000 से ज़्यादा चाइना, अमेरिका, थाईलैंड, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया समेत 27 देशों के लोग इस वायरस से जूझ रहे हैं। इंडिया के सदर्न स्टेट ऑफ केरला में कोरोना वायरस का कल तीसरा केस भी कंफर्म हुआ है। केरला गवर्नमेंट ने इस बढ़ते नंबर को देखते हुए स्टेट कैलेमिटी डिक्लेयर कर दिया। वहीं इस वायरस के प्रकोप को देखते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने दो स्पेशल फ्लाइट्स भेजकर भारतीय नागरिकों को एयरलिफ्ट किया है। अब देख लेते हैं कि ये वायरस फैलता कैसे है और हमारी बॉडी की इम्यूनिटी इससे फाइट कैसे करती है। वायरस किसी ना किसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर घुस जाता है और फिर ह्यूमन बॉडी को डैमेज करके अपने आप को मल्टीप्लाई करता जाता है। उससे लड़ने के लिए भगवान ने हमें ताकत दी है जिसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं। इम्यूनिटी हमारे शरीर में डब्ल्यूबीसी यानी कि वाइट ब्लड सेल के फॉर्म में होती है और हमारी बॉडी की सभी प्रकार के वायरस से हमें सुरक्षित रखती है। जब कभी भी हमारी इम्यूनिटी वीक पड़ती है, हमें दवाई के फॉर्म में एंटीबायोटिक टैबलेट खा लेते हैं और वो वायरस को मार गिराती है। और वहीं कभी-कभी हम बॉडी को वैक्सीनेशन करवा के वायरस के खिलाफ लड़ने की ट्रेनिंग करवाते हैं।
आप इसको यूं समझ लीजिए कि प्रैक्टिस मैच करवा रहे हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पे हमारी बॉडी उस वायरस के खिलाफ लड़के जीत सके और हमें सुरक्षित रख सके। लेकिन कोरोना वायरस के केस में क्या हो रहा है कि बॉडी में प्रेजेंट इम्यूनिटी को पता ही नहीं है इसे फाइट कैसे की जाए। धीरे धीरे वाइट ब्लड सेल्स लड़ते लड़ते ख़त्म हो जाती हैं और हमारी तबीयत भी खराब होती जाती है और हम ये लड़ाई कोरोना वायरस से हार जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कोरोना वायरस के इलाज के लिए जो ड्रग बनाई जा रही है उसके बारे में। पहले ही दिन से दुनिया भर के साइंटिस्ट और डॉक्टर्स इसके इलाज की खोज में लगे हुए हैं। चाइना ने भी सभी देशों को आगे आके उनकी इस क्लैमिटी में से निपटने के लिए रिक्वेस्ट की है, क्योंकि अभी तक इस वायरस पे कोई एक दवाई असर नहीं कर रही थी, तो डॉक्टर्स ने दो से तीन दवाई मिलाकर मरीजों पे टेस्ट करना स्टार्ट किया। बहुत सारे कॉम्बिनेशंस फेल होने के बाद फाइनली थाईलैंड के डॉक्टर्स ने एच आई वी एड्स और फ्लू की ड्रग से कॉकटेल प्रिपेयर किया और मरीजों में आजमाया। थाईलैंड में कोरोना वायरस के 19 कंफर्म केस हैं और डॉक्टर्स ने वही ड्रग इन पेशेंट्स पे यूज़ किया और 8 लोगों पे इस दवाई ने असर किया। और खुशी की बात ये है वो अब कोरोना वायरस से कम्प्लीटली ट्रीट हो चुके हैं और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होके अपने घर जा चुके हैं। बाकी के 11 लोगों पे अभी ट्रीटमेंट चल रहा है। साथ ही गिलैंड नाम की ड्रग भी सामने आई है जिसने इबोला वायरस का ट्रीटमेंट करने का क्लेम किया था। और भी दुनिया की नामी गिरामी फार्मास्यूटिकल कंपनीज जैसे कि Johnson and Johnson's and GlaxoSmithKline GSK भी इस वायरस का एंटीडोट खोजने में लगी हुई हैं। अब इस ड्रग को चाइनीज हेल्थ अथॉरिटी से बात करके वुहान के मरीजों पे अप्लाई करने की बात हो रही है। हालांकि जब तक इन ड्रग से बड़े स्तर पे फायदा होता हुआ नहीं दिखता, अभी इन प्राइवेट कंपनीज के क्लेम को सही मानना बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ देकर पब्लिसिटी में आना और अपने स्टॉक प्राइसेस को इंक्रीज करना भी इन कंपनीज का मकसद होता है। क्योंकि ये टाइम सेंसिटिव टॉपिक है, मेरे द्वारा दी गई कोई भी जानकारी अगर ऑब्सोलीट हो गई है या पुरानी हो गई है, प्लीज़ कमेंट करके अपडेट कर दें ताकि सभी तक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। कोरोना वायरस को लेकर भारत में जागरूकता फैलाने की मुहिम में मेरे हिस्सेदार बनने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। कोरोना वायरस पे अवेयरनेस फैलाने के लिए मैंने चार वीडियोस में end to end corona virus को डिटेल में समझाने की कोशिश की है और साथ ही दो क्वेश्चन आंसर्स वीडियो भी की हैं ताकि आप सभी को जो भी डाउट्स हो वो क्लियर हो सके। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि इस तरह की जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। अपना ख्याल रखें और मिलते हैं अगली वीडियो में। Share this video if you care for human life.